Hello everyone, welcome to TWINFLAME Bharat channel. आज की वीडियो सब TWINFLAMES के लिए है जिनके twin flame same sex twin flames हैं, जिनके TWINFLAMES का एज गैप ज़्यादा है, जिसके TWINFLAMES का डिफरेंट कास्ट है और बहुत स्ट्रॉन्ग कंडीशनिंग है फैमिली की इन चीज़ों को लेकर कि हमारा TWINFLAME का एज गैप 15-20 साल नहीं हो सकता, हमारा TWINFLAME का रिलीजन डिफरेंट नहीं हो सकता, एक मुस्लिम है और एक हिंदू है, तो उसको लेकर कहीं ना कहीं जजमेंट है सोसाइटी में। सेम सेक्स TWINFLAME कैसे हो सकती हैं, TWINFLAMES तो एग्जिस्ट करते ही नहीं, और सेम सेक्स TWINFLAME तो एग्जिस्ट कर ही नहीं सकते, या लोगों के डिफरेंट ओपिनियन है, ये एक फेस है आपकी लाइफ का। तो ये सब क्यों फेस करना पड़ता है एक TWINFLAME को या अर्थ पे आने से पहले, या ये क्यों डिसाइड किया जाता है कि सेम सेक्स TWINFLAME होगा, जो भी आपका डायनामिक है आपके और आपके TWINFLAME के बीच में, वो क्यों आप लोगों को दिया जाता है? आप लोग पहले कंडीशनिंग अपने ऊपर लेते हो सोसाइटी की, समाज की, रिलीजन की, आ, और आफ्टरवर्ड्स आप अपने ट्विन से मिलते हो, आपको पता लगता है आपका ट्विन तो आपसे 15 साल छोटा है या छोटी है। मैंने ऐसे केसेस भी देखे हैं जहाँ छोटे हैं, आपको पता लगता है आपका ट्विन तो सेम सेक्स का है, सेम जेंडर का है। तो उस केस में क्या और क्यों हम ये डायनामिक लेके पैदा होते हैं, क्यों हम ये डायनामिक लेके आते हैं? क्योंकि बचपन से जब हमें कंडीशनिंग मिलती है वो कहीं ना कहीं हम खुद चूज़ करते हैं कि किस फैमिली में हम बर्थ लेंगे और उस फैमिली की डायनामिक्स को चेंज करना है ताकि वो प्योरिफिकेशन की तरफ आ पाएँ और असेंड हो पाएँ। तो जब आप अपने TWINFLAME डायनामिक पे वर्क करते हो और एक्सेप्ट करते हो और धीरे-धीरे एक फियरलेस स्टेट में आना शुरू करते हो, जो कि स्पायरल्स में होता है, समाज की जजमेंट ऑफ कोर्स हर चीज़ में होगी। सेम सेक्स TWINFLAME को लेकर मैंने बहुत जजमेंट्स फेस की हैं। <laughs> तो TWINFLAME छोड़ो, सेम जेंडर रिलेशनशिप्स को लेकर मैंने बहुत जजमेंट फेस की हैं। और ये फियर होता है जो हमारी कंडीशनिंग इतने लेयर्स हमारे ऊपर सोसाइटी के हैं कि सोसाइटी हमें जीने नहीं देगी, सोसाइटी ये करेगी, पर वो सोसाइटी आके ना तो आपको खाना खिला रही है और ना ही वो सोसाइटी आके आम, आपका ये डायनामिक संभाल रही है। ये आप हो जो संभाल रहे हो। बट ये जजमेंट कहाँ से आती है? कहीं ना कहीं सोसाइटी को ये लगता है कि उनके जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं वो ब्रेक हो रहे हैं, या जो एक डायनामिक चलता आ रहा है वो ब्रेक हो रहा है, उनकी सोशल कंडीशनिंग ब्रेक हो रही है, तो वो वो आउट ऑफ फियर रिएक्शन करते हैं इन चीज़ों का, आउट ऑफ फियर वो इन चीज़ों को देखते हैं। और ये फियर जो होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है TWINFLAMES के अंदर, जिनको उनको ब्रेक ही करना पड़ता है और फियरलेस बनना पड़ता है इस जर्नी में, और इस फियर से असेंड होके लव की तरफ आगे बढ़ना पड़ता है। और मैं यही बोलूँगी कि इसमें टेक योर टाइम, इसमें कोई जल्दी नहीं है। अगर आप लव करते हो एक लड़की को, लड़की होने के बावजूद, और आप लव करते हो एक लड़की को लड़की होने के बावजूद, तो उसमें कुछ गलत नहीं है। ये सोसाइटल कंडीशनिंग और सोसाइटी के नॉर्म्स बनाए हुए हैं कि इस तरह से ही चीज़ें होनी चाहिए, बट जो आप यहाँ पे ब्रेक करने आए हो पैटर्न्स, वो ब्रेक करने ज़रूरी हैं और फियरलेस इसमें बनना बहुत ज़रूरी है। और जो आपकी हाईएस्ट गुड के लिए होंगे लोग, वो आपको ज़रूर सपोर्ट करेंगे, आपको अपनी तरह के लोग ज़रूर मिल जाएंगे, अपने जैसे लोग मिल जाएंगे जो आपकी आपकी आप दोनों की सोल को यूनियन की तरफ ले जाने और असेंड करने यहाँ पे आए हैं। और आपको एक ना एक दिन तो सामने आके सच दुनिया को दिखाना पड़ेगा और बताना पड़ेगा कि ये सत्य है और ये सच है मेरा, और मेरा लव इस तरह से एग्जिस्ट करता है, और ये एक सेम जेंडर लव है, या ये ये इतना एज गैप वाला है, या हिंदू मुस्लिम के बाहर के डायनामिक का लव है। तो वो सोसाइटी के सामने एक बार आना पड़ेगा आपको, क्योंकि वो फियर से ऊपर उठ के आपको लव में आना है। आप उस फियर में जितना ज़्यादा रहोगे उतना वो ट्रैप्ड इमोशन आपको तंग करते रहेंगे और वो आपको आपकी ट्रू जो सोल आइडेंटिटी है उसको एक्सेप्ट नहीं करने देंगे। अगर आपकी ट्रू एसेंस ये है तो आपको इसको एक्सेप्ट करना ही होगा। एक पॉइंट ऑफ एक पॉइंट ऑफ टाइम पे, एक स्टेज पे आके आपको एक्सेप्ट करना होगा कि ये है। और हु सोसाइटी, कौन होती है सोसाइटी हमें जज करने वाली, या हम क्यों सोसाइटी को इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस दें कि वो हमें जज करे बैठ के और वो वहाँ जज बने और हमारी लाइफ को देखे, ओके ये गलत कर रहे हो, ये सही कर रहे हो, क्यों? जस्ट because वो आपके रिलेटिव्स हैं या आपकी सराउंडिंग में लोग हैं, doesn't make any difference. But ये ब्रेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और फियर को जब आप ब्रेक करोगे तो आप देखोगे जैसे जैसे आप फियरलेस होते जा रहे हो, आप अपनी हायर सेल्फ के साथ इस कंडीशनिंग से निकलते जा रहे हो। यूजुअली फेमिनिन्स के अंदर ये फियर बहुत होता है और करेज की कमी होती है। तो जैसे जैसे आप फियरलेस होगे इस जर्नी में और हार्ट की जर्नी पे आओगे, आगे बढ़ोगे, तो आप बहुत डिफरेंस देखोगे, आप एक पीस वाली स्टेट पे आओगे। क्यों? क्योंकि वो आपका ट्रुथ है। आपका ट्रुथ आपको नहीं डिनाई करना है, अपने ट्रुथ को आपको एक्सेप्ट करना है। आपका ट्रुथ आपका ट्रुथ है और उसका पूरी दुनिया से या और किसी से, समाज से, किसी से भी इसका लेना देना नहीं है। वो आपका ट्रुथ है तो उसको उसी तरह एक्सेप्ट करो जिस तरह से आप एक्सेप्ट करना चाहते हो। तो I hope आज की वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल रही है, हेल्पफुल रही है। Thank you so much.